प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम तमाम पंच साला मनसूबाजात के साथ साथ हम पहले पंच साला मंसूबे से लेकर पाँचवें पंच साला मनसूबाबंदी के अहम निकात के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। पहला पंच साला मंसूबा जो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन के दरमियान के लिए बनाया गया। इस मंसूबे में ज़राअत यानी खेती बाड़ी, समाजी तरक्की, आबपाशी यानी खेतों को पानी पहुंचाने का इंतज़ाम, सैलाब से निपटने के लिए इकदामात, कुदरती तवानाई के वसाइल, देही, छोटी बड़ी और घरेलू सनअतें, मादनियात यानी कि ज़मीन से निकलने वाली मादनियात, तांबा, पीतल, सोना, चांदी, कथील वगैरह और नकल हमल, तालीम, सेहत और तंदुरुस्ती जैसे शोबों पर ज़्यादा ख़र्च किया गया। दूसरा मंसूबा उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ के दरमियान। इस मंसूबे में सनअतकारी, मिलें, कारखाने वगैरह की तरक्की का अहम मकसद शामिल था। दुर्गापुर, भिलाई और राउरकेला में फ़ौलाद के कारखाने, सुंदरी में कीमियाई खाद, चितरंजन में रेलवे इंजन बनाने के कारखाने, पेराम्बूर में ट्रेन के डिब्बे बनाने के कारखाने, विशाखापट्टनम में जहाज़ साजी यानी जहाज़ बनाने के कारखाने बनाए गए। ये बड़े कारखाने अवामी शोबे में कायम किए गए। खेतों को पानी पहुंचाने के लिए भाखड़ा नंगल और दामोदर जैसे लंबे चौड़े बंद डैम बनाए गए, जिससे ज़राअती खेती बाड़ी की कौमी पैदावार में इजाफ़ा हुआ। तीसरा मंसूबा उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ के दरमियान। इस मंसूबे में ज़राअत व सनअतों की तरक्की के साथ मिल मालिकों और मज़दूरों के दरमियान दीगर अदम मसावत को दूर करना, अवाम के लिए रोज़गार के मौक़े बड़े पैमाने पर फराहम करना इस मंसूबे का अहम मकसद था। इस मंसूबे के बाद तीन साला मंसूबा बंद उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर के लिए बनाया गया। इस दौरान मुल्क को सख्त कहत साली यानी भूखमरी का सामना करना पड़ा। इसके अलावा चीन के हमले, पाकिस्तान से जंग की वजह से तरक्की के कामों को रोककर मुल्क की दिफाई अफवाज के कामों की तरफ तवज्जो देनी पड़ी, जिसकी वजह से मुल्क के मआशी निज़ाम पर बुरा असर पड़ा। चौथा मंसूबा उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर के दरमियान। इसके मकासिद में मुल्क को खुद कफील बनाना, सनअतों और मआशी तरक्की के रफ्तार में इजाफ़ा करना, इस मंसूबे में चौदह बैंकों को कौमिया लिया गया, यानी चौदह बैंकों को नेशनलाइज कर लिया गया। और इसी दौरान बांग्लादेश के साथ जंग के असरात से मुल्क को बहुत बड़ा माशी नुकसान उठाना पड़ा। पांचवा मंसूबा उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उनासी के दरमियान। इसके मकासद थे गरीबी दूर करना, मुल्क को माशी एतबार से ख़ुद कफील बनाना, कौमी पैदावार में इजाफ़ा करना, रोज़गार की फराहमी, तालीम व सेहत, अवाम को पीने के पानी की फराहमी, देही इलाकों तक तिब्बी सहूलतों और दवाओं की फराहमी, बिजली की फराहमी, हाईवेज़ यानी शाहराहों और रास्तों की तामीर के काम, उसके अलावा समाजी फलाही मंसूबे बनाए गए। दीगर ज़रूरियात की अशिया को अब आम लोगों तक पहुँचाने का इंतज़ाम। उसके अलावा 1977 में कांग्रेस की जगह जनता पार्टी का इख्तिदार हुआ, जिसमें उस पार्टी ने जंजीरी मनसूबाबंदी की नई पॉलिसियाँ बनाई, जो कि नाकाम हुई। 1980 में दोबारा इलेक्शन के ज़रिए कांग्रेस पार्टी की हुकूमत आई, जिसने दोबारा जंजीरी मनसूबाबंदी को ख़त्म करके पंच साल मनसूबाबंदी को अपनाया।